में आपका स्वागत है। रिजर्व बैंक ने DHFL के खिलाफ 20 नवंबर को एक बहुत बड़ा फैसला लिया है। हम जानेंगे कि ये फैसला क्या है, RBI का क्या एक्शन है और उसके बाद में इसका क्या इफेक्ट होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि RBI का ये एक्शन है क्या और उसके बाद में हम जानेंगे कि इसका क्या इफेक्ट होगा। तो हम शुरुआत करते हैं RBI के एक्शन से। तो दोस्तों, the Reserve Bank has on 20th November 2019 superseded the board of directors of Dewan Housing Finance Corporation Limited owing to governance concerns and defaults by DHFL in meeting various payment obligations. Reserve bank ने 20 नवंबर 2019 को DHFL की कार्यप्रणाली और देनदारियों में गड़बड़ियों के चलते उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को खत्म कर दिया है। अब हम इसको तीन तरह से देखेंगे। इसके हम तीन चरणों में इसका एनालिसिस करेंगे, इसको देखेंगे कि ये क्या एक्शन लिया है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यदि आप एक वेबसाइट खोलें RBI की तो आप देखेंगे कि RBI ने एक प्रेस रिलीज जारी की है 20 नवंबर को, और इस प्रेस रिलीज में क्या है वो मैं आपको डिटेल में बताता हूं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही। तो इसमें हुआ यह है कि भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की धारा 45 आईई के तहत प्रदत्त शक्तियों के तहत रिजर्व बैंक ने आज प्रशासनिक गड़बड़ियां और देनदारियों की चूक के कारण Dewan housing finance corporation limited यानी DHFL के निदेशक मंडल को समाप्त कर दिया है और इंडियन ओवरसीज बैंक के पूर्व एमडी और सीई, सीईओ श्री आर सुब्रमण्य कुमार को अधिनियम की धारा 45 आईए 2 के तहत प्रशासक के रूप में नियुक्त किया गया है। रिजर्व बैंक शीघ्र ही इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी वित्तीय सेवा प्रदाता एवं दिवालिया प्राधिकार को आवेदन की इंसॉल्वेंसी एवं लिक्विडेशन प्रेसिडेंस प्रोसीडिंग्स नियम 2019 के तहत कंपनी के संकल्प की प्रक्रिया शुरू करने का इरादा रखता है और यह भी प्रशासक के रूप में नियुक्त करने के लिए एनसीएलटी पर लागू होगा। तो इस तरह से रिजर्व बैंक ने अपने एक्ट 45 आई की धारा 1 के तहत जो DHFL का निदेशक मंडल था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था, उसको समाप्त कर दिया है। तो ये है बड़ी खबर। अब हम देखते हैं कि जो रिजर्व बैंक की धारा 45 आई है, ये आखिर है क्या? तो यहाँ पर ये 45 आई की धारा यहाँ पर है, मैं आपको बताता हूँ पहले इंग्लिश में और उसके बाद में हिंदी में। Suppression of board of directors of non banking financial company other than the government company. और 45 आई वन में कहते हैं where the bank is satisfied that in public interest, मतलब पब्लिक इंटरेस्ट में यदि है, और to prevent the affairs of a non banking financial company being conducted in a manner detrimental to the interest of the depositor or creditors of uh, the non-banking financial company other than the government company, then uh, RBI can supersede the board of directors of such company. इसके बाद में जो सेकंड सबसेक्शन में है कि appoint a suitable person as the administrator, जैसा कि उन्होंने अपॉइंट किया हुआ है एडमिनिस्ट्रेटर को। और जो सबसेक्शन फोर ए के क्लॉज में है वो है कि द चेयरमैन, मैनेजिंग डायरेक्टर और other director shall from date of suppression of the board of directors vacate their office. यानी कि इसका पूरा अर्थ हम अभी समझेंगे हिंदी में। फिलहाल यह है कि मैनेजिंग डायरेक्टर और जो भी डायरेक्टर्स हैं उनके वो अपना ऑफिस खाली कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने साथ में सब क्लॉज बी में है कि all the powers, function and duties of the board of directors will be taken care by the administrator. तो यहाँ पर मैं हिंदी में मैंने इसका बहुत अच्छा लिखा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि यदि रिजर्व बैंक को उचित लगता है कि जनसाधारण के हित में यह जरूरी है कि किसी भी बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी अपना कार्य जनसाधारण एवं अपने जमाकर्ताओं और देनदारों के हित के विरुद्ध कर रही है या उसकी वित्तीय स्थिति ठीक नहीं है, या फिर ऐसी कंपनी के मैनेजमेंट के लिए रिजर्व बैंक किसी भी डायरेक्टर को जब चाहे तब हटा सकता है। ठीक है। और जो दूसरा है सबसेक्शन वो ये है कि रिजर्व बैंक जिस दिन ये आदेश देगा वह डायरेक्टर उसी दिन से काम करना बंद कर देंगे और उनके समस्त अधिकार खत्म हो जाएँगे। इसके साथ में तीसरा जो सबसेक्शन है वो ये कहता है कि रिजर्व बैंक एक प्रशासक के की नियुक्ति कर सकता है और उस प्रशासक को बोर्ड और डायरेक्टर्स के समस्त अधिकार प्राप्त हो जाएँगे। तो ये था हिंदी में। अब हम देखते हैं इसके आगे भी है जो सबसेक्शन फाइव है, वो ये बोल रहा है कि द बैंक में कॉन्स्टिट्यूट एक कमेटी, मतलब बैंक रिजर्व बैंक एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट कर सकती है जो कि बाकी के अकाउंट्स और बहुत सारी चीजें देखेगी। और इसके साथ में एक चीज और है, आठवें सबसेक्शन में है कि no person shall be entitled to claim any compensation for the loss और टर्मिनेशन ऑफ his office. अब हम इसको हिंदी में एक बार देख लेते हैं कि रिजर्व बैंक एक समिति बना सकता है जो प्रशासक की मदद करेंगे और हिसाब किताब में सहयोग करेंगे। और जो आठवां सबसेक्शन है उसके हिसाब से हटाए जाने वाले डायरेक्टर्स किसी भी प्रकार का मेहनताना कंपनी से नहीं ले पाएँगे, यानी कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के जितने भी बेनिफिट्स और सैलरीज और पर्क्स थे वो सब खत्म हो गए हैं। तो ये स्थिति थी RBI के एक्शन की, जो RBI ने एक्शन लिया है। अब हम जानेंगे कि इसका क्या इफ़ेक्ट होगा, what will be the change. तो यहाँ पर बहुत ही सिंपल शब्दों में मैंने यहाँ पर डिस्क्राइब किया है, आप इसको देखिएगा कि यहाँ पर एक बात का विशेष ध्यान रखें कि ये जो भी कार्रवाई रिजर्व बैंक द्वारा शुरू की गई है ये तभी संभव हो पाई है जब सरकार ने नए आईबीसी के नियम लागू किए और साथ ही रिजर्व बैंक एक्ट 1934 में बड़े बदलाव किए हैं। दोस्तों, उन्नीस रिजर्व बैंक एक्ट 1934 में एक नई धारा 45 आईए के तहत ये सरकार ने कार्रवाई की है और उसे रिजर्व बैंक एक्ट में 2018 के बजट सत्र में ही संशोधित किया गया था। यानी कि जो सीतारमन जी ने जो बजट पेश किया है उसके अनुसार ही ये चीज संभव हो पाई है। और यदि सरकार ये बदलाव नहीं करती तो शायद DHFL पर इस तरह का शिकंजा कसा जाना असंभव होता है। तो अब हम इन जो नए नियम जो सरकार ने चेंज किए हैं, तो हम इन नए नियमों से हमें तीन फायदे होंगे DHFL वाले केस में। तो वो क्या फायदे होंगे, हम बारी-बारी से इनको देखते हैं। ये तीन फायदे होंगे। सबसे पहले हम देखते हैं पहला फायदा कि DHFL देश का पहला वित्तीय संस्थान है जो कि दिवालिया घोषित होगा। इसके पहले अभी तक किसी भी वित्तीय संस्थान को इस तरह का जो नियम है उनका सामना नहीं करना पड़ा और किसी भी वित्तीय संस्थान को इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड में लाने का काम नए नियम के तहत आसान है और यही DHFL के साथ होने जा रहा है। तो DHFL की मुश्किलें बढ़ेंगी, लेकिन जो, जो दूसरी चीज है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज क्या है कि नए आईबीसी के तहत इन्वेस्टर्स और निवेशकों के अंदर एक विश्वास पैदा होगा और रिजर्व बैंक के द्वारा नियुक्त एडमिनिस्ट्रेटर यानी जो अभी अपॉइंट किया है RBI ने, द्वारा सभी देनदारियों को उनकी योग्यता के अनुसार वापस किया जाएगा। यानी कि ये इंश्योर किया जाएगा कि जिसका जो पैसा है, जिन इन्वेस्टर्स का, चाहे वो एफडी धारक हो या डिबेंचर धारक हो, उनका पैसा उन तक मिले। और जो तीसरा फायदा होगा वो ये होगा कि आईबीसी के साथ-साथ एसएफ, SFIO की जो जांच शुरू की गई है उसमें भी तेजी आएगी और प्रमोटर्स और अन्य पार्टियां जो भी इसमें हुए घोटाले या गड़बड़ में पाई जाएंगी उनको SFIO एक साक्ष्य के रूप में कोर्ट में ले जाएगा और उन लोगों पर क्रिमिनल केस शुरू होगा जिसमें जुर्माना और सजा दोनों का प्रावधान है। तो ये तीन फायदे होंगे DHFL के केस में RBI के एक्शन के बाद में। दोस्तों, आपने जो समय इस वीडियो को देखने के लिए दिया है उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आप हमारे चैनल के और भी वीडियोस देख सकते हैं जो कि रोज हम रिलीज करते हैं। आपने जो समय इस वीडियो को देखने के लिए दिया है उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।